चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का World Affairs चैनल पर। स्टार्ट करते हैं अपने आज के करंट अफेयर डेली बेसिस पर। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं quick point, organisation, special day, MCQ day, news of the day and PYQs। आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें aman sir wifistudy, पर आपको इस वीडियो का पीडीएफ और बाकी सभी जो पीडीएफ्स हैं वो एक्सेस हो सके। चलिए, तो बाकी आपके लिए ये एक ऑफर है unacademy के एंड से, 24 मंथ अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको 4 मंथ एक्स्ट्रा मिलेंगे। Utilize this code live Aman for that discount आपको इसी से मिलेगा। चलिए तो स्टार्ट करते हैं अपने करंट अफेयर। देखिए, अभी हाल फिलहाल में वर्ल्ड इकोनॉमिक फेयर जो फोरम है उनका एक समिट हुआ, डेवोस समिट 2023, और इसमें एक रिपोर्ट भी दी जाती है, आप सभी जानते हैं। तो अभी ये जो एडिशन था, फिफ्टी थर्ड एडिशन था वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम समिट का, स्विट्जरलैंड में है ये लोकेशन। इसका थीम आपसे पूछा जा सकता है, थीम पे क्वेश्चन आ सकता है, cooperation in a fragmented world, ये इसका थीम है। चलिए तो इसके बारे में पूरा जानेंगे, कौन सी रिपोर्ट दी जाती है, इंडिया इंडिया का क्या पॉइंट है इसमें। तो पहले ये क्वेश्चन आप सबके सामने, एसिटिक एसिड का दूसरा नाम क्या है, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स पे दीजिएगा। चलिए, तो ये जो रिपोर्ट है वो है चीफ इकोनॉमिस्ट आउटलुक रिपोर्ट, जो कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा दी जाती है। इस बार की जो रिपोर्ट है इसमें भी same economic environment, growth, inflation, monetary, fiscal policy, इन सब चीज़ों पे डिस्कस किया गया है। और उसके अलावा इसमें एक रिपोर्ट में इंडिया एट the rate 100 इसको भी रिलीज़ किया गया। इसमें ये बताया गया है कि इंडिया के अंदर पोटेंशियल है ट्वेंटी सिक्स ट्रिलियन इकोनॉमी यूएसडी का, और इंडिया इसके लिए बहुत सारी चीज़ें कर भी रहा है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की बात करें तो ये एक Swiss non profit non profit foundation है जो कि 1971 में स्थापित किया गया था जेनेवा स्विट्जरलैंड में। चलिए एक और करंट अफेयर देखते हैं, सेवनटीन ए एस ई आर बीस बाईस रिपोर्ट। ये रिपोर्ट बीस बाईस की है, डाटा बीस बाईस का है, लेकिन इसको अनाउंस अभी किया गया है, ठीक है, बीस तेईस में <coughs> जनवरी में। चलिए, तो ये जो रिपोर्ट है ए एस ई आर, ये है annual status of education report. ये किसके द्वारा दिया जाता है? एन जी ओ प्रथम के द्वारा ये दिया जाता है। इस बार इस रिपोर्ट में जो एजुकेशन पे पेंडेमिक का इफेक्ट पड़ा है उसके बारे में बताया गया है। और रिपोर्ट इसमें ये, इस बार का जो रिपोर्ट है उसमें ये बताया गया कि जो स्कूल में बच्चों का एनरोलमेंट हुआ है वो ज़्यादा हुआ है। That is a good indicator, जिससे ये पता चलता है कि निपुण भारत जैसी मिशन जो है वो सक्सेसफुल हुए हैं, गवर्नमेंट के जो प्रोग्राम है वो सक्सेसफुल हुए हैं। इसके बारे में और जानेंगे कि किस तरीके का डाटा आया और क्या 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 डाटा में कंसेप्ट थे। तो पहले एक क्वेश्चन देखिए, इसमें से कौन सा जो शैवाल है वो फाइकोफाइक है, इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट बॉक्स पे दीजिएगा। चलिए, तो ए एस ई आर की रिपोर्ट जो एक एनुअल सिटीजन लेड रिपोर्ट है जिसमें सर्वे किया जाता है बच्चों का रूरल इंडिया में कि वो स्कूल में एनरोल कर रहे हैं कि नहीं, पढ़ रहे हैं कि नहीं। ए एस ई आर का जो कंसेप्ट है 2005 में लाया गया था, कंडक्ट किया गया था पहला डिस्ट्रिक्ट में, जो रूरल डिस्ट्रिक्ट है सभी में लार्जेस्ट सिटीजन लेड सर्वे है ये पूरे इंडिया का।
अभी का जो रिपोर्ट है इसमें ये बताया गया है कि जो एनरोलमेंट स्टेटस है चिल्ड्रंस का तीन से सोलह की एज का, ये इंक्रीज़ हुआ है, है ना। तो ये एक अच्छी रिपोर्ट है नेशनल, स्टेट और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। और अगर देखा जाए तो इस रिपोर्ट के अनुसार जो है ना बच्चों का एक डिक्लाइन का भी डाटा है, वो भी पता होना चाहिए कि जो डिक्लाइन हुआ ना बेसिक रीडिंग और अर्थमेटिक स्किल में जो है क्लास थर्ड और क्लास फिफ्थ में डिक्लाइन भी आया है। चलिए देखिए एक और करंट अफेयर, हाल फिलहाल में इंटरनेशनल टूरिज्म फेयर फितूर बीस तेईस हुआ, कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया? दोस्तों ये जो इवेंट है ये ऑर्गेनाइज किया गया था स्पेन। स्पेन की जो कैपिटल है मैड्रिड, वहाँ पे फितूर बीस तेईस को ऑर्गेनाइज किया गया। देखिए हमारे इंडिया से जो है इस पूरे टूरिज्म इवेंट में जो है राजस्थान टूरिज्म डिपार्टमेंट के कुछ डेलीगेशन गए थे, जो कि इंटरनेशनल टूरिज्म ट्रेड फेयर है, तो इसमें राजस्थान ने जो है रिप्रेजेंट किया था। ये इवेंट 18 से 22 तक चला है, तो फाइनल डे था, तो इसलिए जो है इसका डाटा जानना ज़रूरी था। चलिए उसके अलावा दिव्या कला मेला बीस बाईस जो है ऑर्गेनाइज किया गया था, कहाँ पे? दिल्ली में। उसके अलावा हॉर्नबिल फेस्टिवल देखिए दिसंबर में होता है हर बारी हॉर्नबिल फेस्टिवल, तो ये नागालैंड का है। एक और करंट अफेयर देखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आज का। देखिए हाल फिलहाल में इंडस्ट्रियलिस्ट कौन है जिनको ब्रांड मेंटोरशिप इंडेक्स बीस तेईस में जिन्होंने टॉप किया है, तो इसका आंसर है मुकेश अंबानी जी। देखिए पहले इसमें जो है ना माइक्रोसॉफ्ट हेड जो सीईओ सत्या नडेला, उसके अलावा गूगल के जो सुंदर पिचाई हैं, इन दोनों को पीछे करके रिलायंस इंडस्ट्रीज जो मुकेश अंबानी जी हैं वो जो है ब्रांड जो है ये अवार्ड जीते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पहली बार जो मुकेश अंबानी जी पहली बार इंडिया से और सेकंड इन द वर्ल्ड जो है ये जीते हैं। क्वेश्चन आपको इसमें मिल सकता है। उसके अलावा इंडिया की रैंक रही मर्सर ग्लोबल पेंशन इंडेक्स में फोर्टी फर्स्ट रैंक रही है ना। कौन सी स्टेट ने कौन सी स्टेट ने जो है सबसे टॉप पे रही है average monthly income agriculture household की, तो मेघालय में सबसे ज़्यादा इनकम है फार्मर्स की। चलिए एक और देखिए current affair, very important one. आ, सभी कोलंबिया यूनिवर्सिटी के बारे में जानते होंगे, तो पहली बार एक महिला प्रेसिडेंट बनी है इसमें। कोलंबिया यूनिवर्सिटी को 268 ईयर्स हो चुके हैं, लेकिन पहली बार एक महिला प्रेसिडेंट बनी है, उनका नाम क्या है? तो नाम है उनका नेमत साफिक। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, अमेरिका की ये प्रेस्टिजियस यूनिवर्सिटी है कोलंबिया यूनिवर्सिटी, उम्मीद है सभी को पता होगा। तो इसकी पहली महिला प्रेसिडेंट है नेमत साफिक और इन्होंने रिप्लेस किया है ली सी बॉलिंगर को। तो ये अनाउंसमेंट हुआ है एकेडमिक ईयर के लिए, है ना। तो एक अचीवमेंट है, महिलाओं का एम्पावरमेंट भी कह सकते हैं एक तरीके से। सेवन्थ इंडिया, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाल फिलहाल में international committee for weight and measurement के लिए जो अपॉइंट किए गए हैं प्रेसिडेंट, वो चेयरमैन कौन अपॉइंट किए गए? तो Venugopal Achanta. First women president table tennis federation of India की कौन है? मेघना अलावत। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, वेरी इंपॉर्टेंट वन।
हाल फिलहाल में कौन नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के डायरेक्टर बनाए गए हैं? तो इनमें से जो प्रवीण शर्मा जी हैं वो जो है नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के डायरेक्शन डायरेक्टर बनाए गए। आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन जो है इन्हीं के अंतर्गत चल रहा है नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के अंदर। और ये किस मिनिस्ट्री के अंडर है? ऑब्वियसली मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के अंतर्गत ये आता है, ठीक है। तो इनका अगर बात करी जाए प्रवीण शर्मा जी की, 2005 के Indian defence services of engineering के ऑफिसर हैं। चलिए उसके अलावा सुहेल एजाज खान जो है न्यू एम्बेसडर बनाए गए इंडिया के किस देश के लिए? तो सऊदी अरेबिया के लिए। फॉर्मर सुप्रीम कोर्ट जज जिनको सेंट जो चेयरमैन बनाए गए new development Delhi international arbitration arbitration जो आर्बिट्रेशन सॉरी आर्बिट्रेशन सेंटर के जो हेड बनाए गए वो कौन बनाए गए? हेमंत गुप्ता। तो क्वेश्चन आपको इन पे भी मिल सकता है। चलिए कल सवाल पूछा गया था हाइड्रोलिक एक्शन को लेके, तो इसका आंसर रनिंग वाटर है और ब्लैक रॉक के सभी आंसर सही हैं। आज का सवाल देखिएगा, who is the architect of Taj Mahal? तो आंसर कमेंट बॉक्स पे दीजिएगा। दोस्तों मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें aman sir wifistudy, थोड़ा आपको मेरा कंटेंट अवेलेबल हो सके। और सब्सक्रिप्शन लेना आप सभी के लिए बेनिफिशियल होगा। एक्स्ट्रा मंथ आपको मिल रहे हैं इसमें, जैसे आप 24 मंथ का सब्सक्राइब करेंगे तो 4 मंथ एक्स्ट्रा है, और ऑब्वियसली आपको डिस्काउंट भी मिलेंगे इसमें, तो आप डिस्काउंट ले सकते हैं लाइव अमन कोड से। तो आप ये फीस मत दीजिएगा जो ज़्यादा फीस है, इसकी जगह आप कोड लगाइएगा लाइव अमन और फीस कम दीजिएगा। यूटिलाइज़ करिए इसको। बाकी सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks a lot for watching.